तो कॉंग्रिस नेता राहूल गाधी ने एक बार फिर मनेपूर की हिंसा को लेकर पियम मोधी पर सीधा हमला बोला है राहूल गाधी ने मनेपूर पर पियम की चुपी पर सवाल उठाया तो लगे हाथ ये इलजाम भी लगा दिया कि बीजेपी और आरेसस की विचार धारा ने ही मनेपूर को जलाया है राहूल ने ये भी आरूप लगाया है कि पियम मोधी और बीजेपी आरेसस से जुड़े लोगों को मनेपूर की तरास्ती का कोई दुख नहीं है कि प्रदान मंत्री जी ने मनेपूर के बारे में एक शर्द देगा मगर आपको अश्चरी होगा कि हिंदुस्तान का प्रदान मंत्री नरेंद्र मोधी मनेपूर क्यों नहीं जा रहा है मनेपूर के बारे में बोल क्यों नहीं रहा है क्योंकि नरेंद्र मोधी जी चुने हुए लोगों के ब्रधान मंत्री हैं RSS के ब्रधान मंत्री हैं उनको मनिपूर से कोई लेना जिना नहीं वो जानते हैं कि उनकी विचार धारा ने जुसे बोलना चाहिए था क्या वो वाकई मौन है कल तक जो मुश्कल सवाल मुहावरों में पूछे जा रहे था राहुल ने उसे सीधे सीधे बोलती है सत्ता के शीर्श पर बैठे लोगों के खिलाफ अल्ला बोलती है यूद कॉंग्रेस के कारे करताओं से वीडियो कॉंफरेंसेंगे जरिये रूबर हुए राहुल ने सत्ता के विचारधारा को मनेपुर की त्रास्ती का कसूर्वार ठहरा है विबक्षी गडबंधन पर पिये मोदी के हमले का भी जवाद देगे बाकी देश को जला देगे इन दिनों कॉंग्रेस और उसके सईयोगी दलों ने एक नया पैत्रा चला है कॉंग्रेस और उसके साथियों की जमात ऐसी फ्रोड कंपनियों की नकल कर रही है यूपीये के कुकर में लोगों को याद ना है इसलिए इनोंने अपना नाम यूपीये से बदल कर आई एंडी आई ये कर दिया ओपोजिशन अलायंस ने बहुत सुंदर नाम चुना जो हमारे दिल से निकला इंडिया हम इंडिया हैं और जैसे ही हमने नाम लिया उसी इंडिया को नरेंद्र मोधी जी ने गाली देनी शुरू कर दिए उन्हें नहीं ये भी नहीं सोचा कि मैं इस पवित्र शब्ध हिंडुस्तान को गाली दे रहा हूं इतना कमंड है इतना हंकार है राजिस्तान की सीकर से पिये मोधी ने कॉंग्रिस पर चुन चुन कर हमला किया परिवारबाद और तुष्टी करण और प्रष्टाचार को भारत से भगाने का नारा दिया लेकिन राहूल ने पूछी लिया मनेपूर पर चुप्पी का सबब क्या है क्या सत्ता ही बीजेपी और संग की सियासत का लक्षे हो गया है मात्मा गांदी ने नारा दिया था पीट इंडिया अंग्रे जो इंडिया छोड़ो जैसे गांदी जी ने फीट इंडिया का मंत्र जिया था वैसे ही आज का मंत्र है ब्रसाचार फीट इंडिया परिवारवाद फीट इंडिया वो सिर्फ सत्ता चाहते हैं और सत्ता के लिए कुछ भी कर देंगे मनिपूर को जला देंगे बाकी देश को जला देंगे हर्याना पंजाब उत्तर प्रदेश सारे देश को जला देंगे क्योंकि इनको सिर्फ सत्ता चाहिए और कुछ नहीं चाहिए सिकर की सियासी भाषण में पीम की जुबान से कई बार दुकान का भी जिक्रा आए कांग्रेस जिसे नफरत के बाजार में महबत का दुकान बता रही थी पीम मोदी ने उसे लूट की दुकान बता दि राजस्तान में सरकार चलाने के नाम पर सिरफ लूट की दुकान चलाई है, जूट का बाजार सजाया है कॉंग्रेस का मतलब ही है, लूट की दुकान, जूट का बाजार और लूट की इस दुकान का सबसे ताजा प्रोडक्ट है, ताजा प्रोडक्ट भरजूड याक्रा में बहुत अच्छा नारा निकला, नफरत के बाजार में मौपबत की दुकान खोलनी है यही आपका काम है और कुछ बोलने की सरफ नहीं है मनिपूर में इनोंने नफरत की बजार को लिए चलिए हम जाके मुहबत की दुकान कोलते हैं जहां पी यह नफरत फेलाते हैं वहां आप जाके MALP49 दुकान कोले यूद कोंगर्स की कार्यकरताओं को वीडियो कान्फरेंसिंग के जरीए संबोधित करते हुए राहूल गांधी ने बीजेबी पर ये इल्जाम भी चस्पा कर दिया कि वो चंद लोगों के हाथ ही देश की संपत्ती सौंपना चाहते हैं समाज और सत्ता का संचालक भी चुलिंदा लोगों को ही बनाई रखना चाहते हैं विडियोर रपोर्ट न्यूस 24